हेलो फ्रेंड मैं वो साजित और आप देख रहें CP ट्रेनिंग चैनल आज हम लोग सीखेंगे कि फॉल्डर का आइकन कैसे चैंज किया जाता है तो चलो देखते हैं स्टार्ट करते हैं जैसे कि यह जो आइकन दिख रहा है तो इसका आइकन जो है हम चेंज करना चाहते हैं इस चैंज आइकन जो भी आइकन हमको रखना है हम यहां से रख सकते हैं और अप्लाई होके यहां चैंज होगी है आइकन फिर से से चैंज करना है तो हम चैंज कर सकते हैं जो आइकन पहले था हम वह आइकन रख सकते हैं या फिर हम कोई दूसरा चैंज कर सकते हैं तो इस तरह स आइकन चेंज कर सकते हैं थैंक्स फोर वाचिंग